हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर लोकेंद्र आज की इस वीडियो में आप सभी को एक ऐसे पत्ते के बारे में बताऊंगा जो आपकी हजारों बीमारियों को ठीक कर सकता है। घर पर आप उस पौधे को लगा सकते हैं जिसकी पत्तियों का सेवन आप घर पर रह करके कर सकते हैं। कोई भी ऐसी बाहर की चीज़ उसके साथ में सेवन नहीं करने की जरूरत पड़ेगी आपको। आपकी कई सारी बीमारियां, गठिया से संबंधित, कब्ज से संबंधित, गैस, एसिडिटी, पेट फूलना, कोल्ड, कफ, खांसी होना, बहुत सारी प्रॉब्लम्स जिसे आप इजीली घर पर रह करके ठीक कर सकते हैं। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम डॉक्टर लोकेंद्र है। आज के इस वीडियो में हम समझेंगे एक ऐसे पत्ते के बारे में जो बहुत ही इफेक्टिव तरीके से आपकी हजारों बीमारियों को घर पर रह करके ठीक कर सकता है। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। फ्रेंड्स, ये पत्ता कई सारी बीमारियों में उपयोगी है। गठिया की बीमारी में, कब्ज की बीमारी में, गैस एसिडिटी जिनको बहुत ज़्यादा बनता है, पेट फूलता है, ऐसी कई सारी बीमारियों में ये बहुत ज़्यादा उपयोगी है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं अजवाइन पत्ते के बारे में। अजवाइन पत्ता एक ऐसा पौधा है जिसके पत्ते की मदद से आप कई सारे प्रॉब्लम्स को इजीली घर पर रह करके ठीक कर सकते हैं। तो अजवाइन पत्ता होता क्या है, कैसा होता है, कैसा दिखता है, कब खाना चाहिए, कैसे खाना चाहिए, कितने पत्ते खाने चाहिए, ये बहुत जानकारियां इस वीडियो में हम समझने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे ये पत्ता जो है इसके अंदर क्या-क्या पाया जाता है। देखिए, इस पत्ते के अंदर एस्कॉर्बिक एसिड की बहुत अच्छी मात्रा पाई जाती है। एस्कॉर्बिक एसिड अगर पत्ते के अंदर पाया जाता है तो ये आपके शरीर के अंदर इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने में, आपकी स्किन के लिए और आपकी सेल्स के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। दूसरा, ये इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। इसके अंदर विटामिन ए पाया जाता है जो आपकी आंखों की रोशनी के लिए, आपकी आंख की ब-, बीमारियों के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। इसके अलावा इसके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में हर्बल टी के गुण पाए जाते हैं जो आपको सोने में मदद करता है। तो आप इसे हर्बल टी के तरीके से भी पी सकते हैं, यानी आप जैसे टी पीते हैं उसी प्रकार से, जैसे ग्रीन टी है, कई सारी मार्केट में आजकल अवेलेबल हैं, उसी प्रकार से आप इसकी भी टी बना करके पियेंगे शाम को तो आपको बहुत अच्छी नींद आएगी और बहुत अच्छे तरीके से आपकी नींद पूरी होगी, जिससे कई सारी बीमारियों से आप बच सकते हैं। इसके अलावा ये रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स को कम करने में, ठीक करने में मदद करता है। जिनको भी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स होती हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी माना जाता है और ये रेस्पिरेटरी हेल्थ को इम्प्रूव करने में मदद करता है। यानी कि जिनको बार-बार कफ कोल्ड हो जाता है, इन्फेक्शंस हो जाते हैं, ऐसी कंडीशन में उनको ये पत्ता ज़रूर सेवन करना चाहिए। इसके अलावा ये कई सारे प्रॉब्लम्स जैसे आपके शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालना और आपकी स्किन से टॉक्सिन्स को बाहर निकालना, उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद और उपयोगी माना जाता है। तो ये आपके शरीर को डिटॉक्सिफाई करता है, आपकी स्किन को भी ये डिटॉक्सिफाई करने में मदद करता है। इसके अलावा इसके अंदर बहुत अच्छी खुशबू आती है, जिससे आप इजीली इसे आप पहचान सकते हैं। इसका पौधा अगर आपके आसपास होगा तो आप इसकी खुशबू से, इसका एरोमा से बहुत ही ज़्यादा प्रभावित होते हैं। जो अजवाइन हम सब्जियों में उपयोग करते हैं, ये वह पौधा नहीं है, ये पौधा थोड़ा अलग होता है और वो पौधा थोड़ा अलग होता है। घर पे आप इसे इजीली लगा सकते हैं और इजी तरीके से आप इसको घर पर रह करके सेवन कर सकते हैं। अगर हम बात करें कि इस पौधे में, यानी कि अजवाइन के पत्ते वाले पौधे में और जो घर पर हम अजवाइन उपयोग करते हैं, इसमें क्या अंतर है, तो देखिए जो घर पर अजवाइन उपयोग किया जाता है किचन में, जो सब्जियों में जब हम डालते हैं, उसका जो पौधा होता है उसकी पत्तियां धनिए के प्रकार की होती हैं, लेकिन इसकी पत्तियां ऐसी नहीं होती हैं। तो अगर हम बात करें कि इसे कितनी देर में और कब खाना चाहिए, तो इसका जो सेवन है आप घर पर रह कर के सुबह और शाम कर सकते हैं। जिन, जिनकी उम्र 15-20 साल से ऊपर है, अधिक है, ऐसे लोगों को ये इजीली दिया जा सकता है। इसके अलावा ये कई सारी बीमारियों में काम करता है। जिनको कब्ज रहता है, कॉन्स्टिपेशन लंबे समय से बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं कब्ज से, तो ये कब्ज को दूर करने में, कम करने में ये मदद करता है। इसके अलावा जिनको गठिया बाय है, जिनको जोड़ों में दर्द होता है, हड्डियों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, ऐसी कंडीशन में भी ये बहुत ज़्यादा उपयोगी और फायदेमंद माना जाता है। जिनको भी गैस एसिडिटी की बहुत ज़्यादा समस्या रहती है, बहुत लंबे समय से परेशान है, ऐसे लोगों के लिए भी ये पौधा, इसके पत्ते बहुत ज़्यादा उपयोगी हैं। इसके अलावा जिनको जुकाम खांसी रहता है, जिनको रेस्पिरेटरी से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती हैं, बार-बार इन्फेक्शन हो जाता है, उनके लिए भी ये बहुत ज़्यादा फायदेमंद माना जाता है। जिनको पेट फूलता है, जिनको अफरा चढ़ता है, उन लोगों के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद माना जाता है। अब अगर हम बात करें इसे कैसे आपको खाना है, आपको 4 पत्ते सुबह या शाम को डेली खाना है। 4 पत्तों को आप तोड़ लीजिए और 4 पत्ते साफ अच्छे तरीके से कर लीजिए। इन चारों पत्तों को जब आप साफ कर लेंगे, अच्छे से धो लेंगे, उसके बाद में आप इनका सुबह या फिर शाम को सेवन कर सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया फायदेमंद चीज़ है जिसे आप डायरेक्टली उपयोग कर सकते हैं। इसकी आप चटनी बना करके ले सकते हैं, आप इसे नमक में मिलाकर के साथ ले सकते हैं, नमक के साथ में आप इसे काले नमक के साथ में खा सकते हैं। चटनी बनाने का तरीका काले नमक के साथ में आप ले सकते हैं। तो ये कई तरीके से आप इसे खा सकते हैं। अगर आप इसे इन तरीकों से नहीं लेते हैं तो आप इसकी पत्तियों को सुखा करके टी के रूप में ले सकते हैं। जैसे आप हल्का सा पानी लीजिए, उसमें आप ये 4 पत्ते या 5 पत्ते डाल दीजिए और उसकी टी बना लीजिए। इस पानी को आप शाम को पीजिए, ये आपके शरीर से इन्फ्लेमेशन को भी कम करने में मदद करता है, सूजन को भी कम करने में मदद करता है, साथ ही साथ ये दर्द में भी आराम करता है। तो ये कई सारी बीमारियों को इजीली तरीके से घर पर रह करके ठीक कर सकता है। फ्रेंड्स, ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा? मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होगा। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कुछ पूछना चाहें तो कमेंट कीजिएगा। मैं फिर मिलता हूँ इसी तरह के किसी इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक के लिए मुझे विदा दीजिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए।